का स्वागत है। तो अभी मैं ये ट्रेड ले चुका हूँ पूनावाला में, टेलीग्राम में ये मैं दिया भी था कि 206 पे बाय करना है और अभी फ़िलहाल 209.30 पे चल रहा है। 50 परसेंट मैंने बुक कर लिया है, 30 परसेंट को मैं राइड कर रहा हूँ। एक्चुअली मैं जब भी ट्रेड लेता हूँ रिकॉर्डिंग करना भूल जाता हूँ, आदत नहीं है ना, अभी नया नया इसमें आया हूँ तो फिर धीरे धीरे जैसे आदत बन जाएगा तो मैं शुरू से ही रिकॉर्डिंग करूँगा, कोशिश करूँगा कि स्टार्टिंग से ही मैं सब कुछ रिकॉर्ड करूँ। तो अभी फ़िलहाल मुझे याद आया कि रिकॉर्डिंग भी करना है तो फिर मैं अभी रिकॉर्डिंग ऑन किया हूँ। 206 पर मैं टेलीग्राम पर बाय दिया था और 208 पे 50 70 परसेंट बुक करके निकल गया हूँ मैं फ़िलहाल और 30 परसेंट को राइड कर रहा हूँ और 30 परसेंट जो बच गया उसका स्टॉप लॉस 206 है, तो 206 अगर आता है तो वो 30 परसेंट का स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा और फिर भी 70 परसेंट स्टॉक में 1 परसेंट का आपको Profit मिलेगा। तो ये अच्छा मूव दिया है और हो सकता है आज इसमें यूसी भी लग जाए। अगर यूसी लगता है तो वो 30 परसेंट को मैं राइड करूँगा कल के लिए और कल जो है स्टार्टिंग में ही नौ पंद्रह में या उससे पहले प्री सेशन में ही फाइव परसेंट तो आराम से आ जाएगा। तो फ़िलहाल इस ट्रेड के लिए मेरा ये प्लान है। आगे अगर मैं दूसरा ट्रेड लेता हूँ तो आपको अपडेट करता हूँ।
दोस्तों आज मैं सिर्फ पूनावाला में ही ट्रेड लिया हूँ क्योंकि दिन में सो गया था तो दूसरा ट्रेड लिया नहीं और वो स्कैनर पे आ भी नहीं रहा था, इस वजह से नहीं लिया। दोस्तों uddja trade लेने के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एक लाख का ही कैपिटल होना चाहिए, ये पंद्रह से बीस हज़ार कैपिटल में भी हो सकता है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, मैंने सिर्फ बीस हज़ार रुपया ही इस ट्रेड में लगाया था और जिससे कि लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपया आ जाता है और टारगेट भी ज़्यादा नहीं था। आज इस ट्रेड में दो परसेंट ही Profit हुआ है, लेकिन अगर कोई स्टॉक अच्छा खासा मूव होता है तो उसमें आठ दस परसेंट भी आप डेली के हिसाब से अर्न कर सकते हैं। तो आपको बस पंद्रह बीस हज़ार रुपये का ही स्टॉक लेना है, ज़्यादा का नहीं लेना है क्योंकि उससे लॉस भी बड़ा होगा। आप इस पर दो तीन महीने ट्रेड लीजिए और अगर आप अच्छे खासे Profit में आ जाते हैं तो फिर आप कैपिटल को आप बढ़ा सकते हैं। धीरे धीरे पचास हज़ार करेंगे, फिर उसके बाद एक लाख करेंगे, तो इस तरह से कैपिटल को इंक्रीज़ कर सकते हैं। लेकिन स्टार्टिंग फेज़ में पंद्रह से बीस हज़ार से ज़्यादा का स्टॉक नहीं डिप्लॉय करना है किसी भी एक ट्रेड लेने के लिए। आप दिन में ये तीन चार बार ले सकते हैं, लेकिन एक ट्रेड में बीस हज़ार का ही लेना है। बीस हज़ार एक में Profit हुआ, फिर दूसरे में बीस हज़ार, फिर तीसरे में बीस हज़ार, तो इस तरह से आप कर सकते हैं और धीरे धीरे अपना कैपिटल बढ़ा सकते हैं, जिससे Profit का मार्जिन भी धीरे धीरे आपका बढ़ जाएगा।